नमस्कार दोस्तों, Ranjan study Centre में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि 29 फरवरी को West Bengal board class twelve का ज्योग्राफी का एग्ज़ाम है तो आज के इस वीडियो में हम ज्योग्राफी के कुछ महत्वपूर्ण, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने जा रहे हैं। ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये 2024 के एग्ज़ाम में आने की संभावनाएँ लग रही है इस बार। ये सभी लॉन्ग क्वेश्चन हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लॉन्ग क्वेश्चन को डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि 29 फरवरी वाले एग्ज़ाम में आने की संभावनाएँ लग रही है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, ज्योग्राफी का पहला लॉन्ग क्वेश्चन ये है, कास्ट प्रदेश में डोलाइन और ड्रिप स्टोन या अन्य स्थलाकृतियों का वर्णन करें। पहला क्वेश्चन है कि कास्ट प्रदेश में डोलाइन और ड्रिप स्टोन या फिर अन्य स्थलाकृति का वर्णन करें। ठीक है, क्वेश्चन दिया रहेगा कास्ट प्रदेश में, कास्ट प्रदेश में बहुत सारा स्थलाकृति रहता है, उन सभी का वर्णन करना रहेगा, या फिर कास्ट प्रदेश में कोई दो नाम दे देगा, ये कोई जरूरी नाम नहीं है कि यही दोनों नाम दे दे, डोलाइन और डीप स्टोन, इसके अलावा भी बहुत सारा नाम है कास्ट प्रदेश में, चाहे वो नाम दे दे, उन सभी का आपको क्या करना है, वर्णन करना है। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कास्ट प्रदेश में डोलाइन और ड्रिप स्टोन या अन्य स्थलाकृतियों का वर्णन करें, चाहे ये दोनों नाम दे देगा या फिर कोई अन्य स्थलाकृतियों का नाम दे देगा, ठीक है, जो कास्ट प्रदेश में है रहता है। और इसके साथ में साथ जो आप जिसका वर्णन करेंगे उसका चित्र भी बनाने दे सकता है, तो ये क्वेश्चन को आप लोग याद कर लीजिएगा, साथ में चित्र भी देख लीजिएगा कि चित्र जो है वो किस तरह से बनाना होगा कास्ट प्रदेश में, डोलाइन हो या फिर डीप स्टोन हो या फिर बहुत सारा और जो अन्य स्थलाकृति है उसका चित्र भी बनाना पड़ेगा लिखने के साथ साथ, क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन है। अब दूसरा है मरुद्भिद की अनुकूलन लिखें, ये सबसे आसान क्वेश्चन होगा ज्योग्राफी का। दो नंबर जो क्वेश्चन है वो दो नंबर क्वेश्चन ये है कि मरुद्भिद की अनुकूलन लिखें, तो ये आप लोग क्वेश्चन देख लीजिएगा, ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। और तीसरा क्वेश्चन है गन्ने, चाय, कहवा की खेती के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाओं का वर्णन करें। यहाँ पर जैसे मैंने तीन नाम दिया है, गन्ना, चाय और कहवा, इन तीनों में से कोई एक का भौगोलिक दशा पूछेगा, चाहे आपका कहवा का पूछ दे तो क्वेश्चन एग्जाम में इस तरह से रहेगा कि चाय की खेती के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाओं का वर्णन करें, ठीक है। क्वेश्चन इस प्रकार से एग्जाम में पूछेगा, ये तीनों नाम नहीं दिया रहेगा, तीनों नाम तीनों इस बार इंपॉर्टेंट लग रहा है, चाहे वो गन्ना का पूछे, चाय का पूछे या फिर कहवा का पूछे, तीनों में से कोई एक ही एग्जाम में आएगा। तो आप लोग तीनों को प्रैक्टिस करके चले जाइएगा, ये भी क्वेश्चन बहुत ही आसान है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से चाय और कहवा का देख लीजिएगा, चाय और कहवा इस बार इंपॉर्टेंट हमको लग रहा है, तो एग्जाम में आ जाएगा चाय की खेती के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाओं का वर्णन करें, या फिर आ जाएगा कहवा की खेती के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाओं का वर्णन करें।
अब चार नंबर क्वेश्चन में आते हैं हम, तो चार नंबर क्वेश्चन है, कार्य के आधार पर नगरीय बस्तियों का वर्णन करें। चार नंबर लॉन्ग क्वेश्चन ये है कि कार्य के आधार पर नगरीय बस्तियों का वर्णन करें। ये चार नंबर लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक। अब पांच नंबर में आते हैं। पांच नंबर क्वेश्चन है, भारत के पूर्वी मध्य भाग में लौह इस्पात उद्योग की स्थापना के कारणों का वर्णन करें। यानी कि भारत के पूर्वी मध्य भाग में जो लौह इस्पात उद्योग की स्थापना हुआ है उसके कौन कौन सा कारण रहे होंगे, वो सब कारण आपको लिखना होगा, ठीक है। पॉइंट देके, नंबर देके। यहाँ पर क्वेश्चन है, भारत के पूर्वी मध्य भाग में लौह इस्पात उद्योग की स्थापना के कारण का वर्णन करें, ठीक है। अब छह नंबर क्वेश्चन में आते हैं, तो छह नंबर क्वेश्चन देखिए, विलियम मोरिस डेविस द्वारा वर्णित अपरदन की विभिन्न स्थिति का सचित्र वर्णन करें। यहाँ भी चित्र बनाना होगा और साथ में ये इस, इन सभी का वर्णन भी करना होगा। ये भी देखिए, छह number question, William Morris Davis द्वारा वर्णित अपरदन की विभिन्न स्थिति का सचित्र वर्णन करें। यानी कि आपको उसके बारे में लिखना भी होगा और साथ में उसका चित्र भी बनाना होगा, ठीक है। सात नंबर क्वेश्चन है, भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश क्यों फलों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। सात नंबर क्वेश्चन यह है कि भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश क्यों फलों के उपज के लिए प्रसिद्ध है या फिर उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। आठवां क्वेश्चन है, जैव विविधता में आनुवांशिक विविधता तथा जाति विविधता या नहीं, जाति विविधता का संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, ठीक है। क्वेश्चन आएगा, जैव विविधता में आनुवांशिक विविधता तथा जाति विविधता पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, ठीक है। ये सभी जितने भी हम लॉन्ग क्वेश्चन बता रहे हैं ये सभी आपको सजेशन में मिल जाएगा। ट्वेल्थ क्लास का जो सजेशन है उन सभी सजेशन में आप, आप लोगों को ये सभी जितना भी लॉन्ग क्वेश्चन है ये सभी मिल जाएगा। तो आप लोग सजेशन से एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। यदि आप, आप सभी का ये, ये सब क्वेश्चन का उत्तर यदि कॉपी में लिखा होगा तो आप लोग कॉपी से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि सजेशन में कुछ ही डिफिकल्ट वर्ड दिया रहता है, हार्ड वर्ड दिया रहता है। तो आप लोग सजेशन से अच्छा यदि कॉपी में लिखा होगा तो कॉपी से पढ़िएगा, यदि कॉपी में नहीं लिखा है तो सजेशन में आपको सभी जितने भी लॉन्ग क्वेश्चन हम बता रहे हैं सभी का उत्तर आपको मिल जाएगा सजेशन में, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने बता ही दिया, जैव विविधता में आनुवांशिक विविधता तथा जाति विविधता पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। अब नौ नंबर क्वेश्चन है, जैव विविधता के महत्व का उल्लेख करें, ठीक है। नौवां क्वेश्चन, जैव विविधता के महत्व का वर्णन करें। दसवां क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लग रहा है इस बार। दस नंबर क्वेश्चन जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है। आप लोग इस, इस क्वेश्चन को, इस, इसका आंसर अच्छे से आप लोग याद करके जाइएगा। इस बार हम लग रहा है कि ये आ ही जाएगा, हंड्रेड परसेंट लग रहा है। देखिए दसवां क्वेश्चन क्या है, कच्चे माल की कमी के बाद भी जापान में लोहा एवं इस्पात उद्योग के विकास होने के कारणों का वर्णन करें, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर से एक बार पढ़ते हैं क्वेश्चन को, कच्चे माल की कमी के बाद भी जापान में लोहा एवं इस्पात उद्योग के विकास होने के कारणों का वर्णन करें, ठीक है।
अभी ग्यारह नंबर क्वेश्चन आते हैं, सूती वस्त्र उद्योग को फूट लघु उद्योग क्यों कहा जाता है? ठीक है, ये क्वेश्चन है कि सूती वस्त्र उद्योग को फूट लघु उद्योग क्यों कहा जाता है। बारहवां क्वेश्चन है, विश्व के विभिन्न भागों में जनसंख्या के असमान वितरण से संबंधित भौतिक तत्वों का वर्णन करें। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लग रहा है। विश्व के विभिन्न भागों में जनसंख्या के असमान वितरण से संबंधित भौतिक तत्वों का वर्णन करें। तेरह नंबर क्वेश्चन है, हल्दिया बंदरगाह के विकास के कारणों का वर्णन करें। ठीक है, हल्दिया बंदरगाह के विकास के कारणों का वर्णन करें। चौदहवां क्वेश्चन है, चौदह नंबर क्वेश्चन है, उपयुक्त रेखा चित्र की सहायता से एक शीतोष्ण चक्रवात का वर्णन करें। यहाँ भी रेखा चित्र की सहायता से यानी कि शीतोष्ण चक्रवात के बारे में आपको लिखना भी है और साथ में इसका चित्र भी बनाना है। ठीक है, ये ये क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, उसके बाद करिएगा। ठीक है, ये नहीं कि सिर्फ आप लोग लॉन्ग क्वेश्चन सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन के आंसर लिख के आ जाएं और चित्र ना बनाएं, चित्र में भी नंबर रहता है, तो आप लोग दोनों क्वेश्चन को भी ध्यान से पढ़िएगा। जिस क्वेश्चन में चित्र बनाने के लिए बोल रहा है, यदि आपको चित्र बनाने नहीं आता तो वो क्वेश्चन आप लोग छोड़ दीजिएगा, कुछ अलग जो अथवा में देख दिया रहता है क्वेश्चन, वो क्वेश्चन करिएगा। जैसे यहाँ पर चौदह नंबर दिया हुआ है, उपयुक्त रेखा चित्र की सहायता से एक शीतोष्ण चक्रवात का वर्णन करें। यदि हम शीतोष्ण चक्रवात के बारे में लिख भी देंगे लेकिन हमको चित्र बनाने नहीं आएगा तो ये फिर नंबर छूट जाएगा, इसीलिए आप लोग क्वेश्चन देख के समझिएगा और उसके बाद करिएगा। यदि चित्र बनाने आ रहा है तो कोई बात नहीं, चित्र आप लोग अच्छे से बनाइएगा, पेंसिल से बनाइएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, मिट्टी के संरक्षण की विभिन्न विधियों का वर्णन करें। पंद्रह नंबर जो इंपॉर्टेंट है लॉन्ग क्वेश्चन है वो है मिट्टी के संरक्षण के विभिन्न विधियों का वर्णन करें। ठीक है, तो ये सब कुल मैंने पंद्रह लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट माना है, जो दो दो हज़ार चौबीस के ज्योग्राफी का एग्जाम है उनतीस फरवरी को, West Bengal board class twelve का अंतिम एग्जाम भी है उनतीस फरवरी को। ठीक है, यही सब जो लॉन्ग क्वेश्चन है ये सब आप लोग पढ़ लीजिएगा अच्छे से। ये यही सब लॉन्ग क्वेश्चन में से आने का चांस लग रहा है, इससे बाहर हम मुझे नहीं लग रहा कि इससे बाहर कोई क्वेश्चन दे दे, कि मैंने पंद्रह यहाँ पर लॉन्ग क्वेश्चन दिया है। ठीक है, पंद्रह के अंदर ही आ जाएगा। ठीक है, पंद्रह से बाहर हम, मुझे नहीं लग रहा है आएगा। तो यही सब क्वेश्चन का आप लोग प्रैक्टिस करके चल जाइएगा। ठीक है, तो इसी के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। तो चलिए, धन्यवाद।